MP से हैं अनीता जी स्वागत है आपका नमस्कार मुझे हाकीम साथ से बात करनी है जी बात थोरी सुनिता जी मैं हजीर हूँ बताईए क्या सेवा नाकीम साथ जी मेरे ना बालवे में प्रावलम है काई में बालवे में बालों में जी क्या दिक्कत है बालों में पता नहीं डाक और एक नास है ना वो बल्यून की तरह फूली है नाक आपकी नस हाँ नस अच्छा नस फूली हो यह अच्छा कुछ लिया आपने मेरा नस्खा मैंने जो बताया जी आपने कोई नस्खा लिया है मेरा अभी तक नहीं हाँ अभी इंदोर की दबाई चल रही है इंदोर की चल रही है हाँ पर मुझे ना भोत ठकान बहुत जली हो जाती है मैं खड़ी रेती हूं तो मेरे पेर में सूजन आ जाती है और ना भोत ठक जाती हूं अच्छा आयू और बता दीजे और मेरी पेर घुटने में भी बहुत दर्द रियता है आप आयू बताईए मुझे आयू मेरी पचास ठीक देखिए वही सवाल आ गया जी पहल जाता है और देखिए थोड़ा सयम रखें और जो मैं नुश्का बता रहा हूं उसे उस तरह ही ले जैसे मैंने बताया है धनिया और अलसी पीस के रखें दो दो सु गिराम अलसी को हलका सा भून कर उसका पौडर बनाए धनिया का पौडर बनाए इन सब इन दोनों को मिला दे आपस में और एक आता है गौन स्याह इकाला गौन असली चाहिए हर सूरत में हर कीमत पर असली चाहिए ये अदा गिराम लीजे और एक आता है नमक जैतून ये भी असली चाहिए ये एक चुटकी है एक चुटकी नमक जैतून एक आदा गिराम बनसिया और ये जो पौडर मैंने आपसे बनवाया अलसी और धनिया का ये एक चमश है इसमें मिला कर आप रोज आना नाच्टे के बाद और रातों खाने के बाद खाना शुरू करें और कमस कम साथ दिन दस दिन सबर करें इतने दिन में थोड़ा थोड़ा सा फाइदा शुरू करेगा और साथ आठ महीने खाने को तयार रहें असली दवाईएं अगर आपको मिल गई तो आपको फाइदा होना मुम्किन है अमबाला से हैं कमल स्वागत है आपका नमस्कार कमल जी आपका सवाल क्या है तो पैर दर्द रहता है तो दोनों टांगों में दर्द रहता है आपकी उम्र कितनी है अठावन साल अजी जी अठावन साल दोनों टांगों में दर्द रहता है अधिक यह उम्र और यह दर्द कोई ताज्यूब की बात नहीं है चालिस साल के बाद कभी यह दर्द किसी को भी हो सकता है अब जब हमसे लोग जुड़ते हैं तो वो काफी वक्त हो चुका होता है साल दो साल पांच साल दस साल हो चुका होते हैं इस दर्द को इस दर्द का इलाज है युनानी में बस दो हिदायत है और एक दवा हिदायत य ये कुर्सी वाला शोचाले यूज़ करना है और महनत ने करनी वज़न ने उठाना है ये दो बातों का ख्यार लगए और गौन सियाह नाम का एक काला गौन आता है असली आपको फासिल करना है ये जायके में कड़वा होता है और इसे काला गौन भी कहते हैं और हम लोग गौन सियाह कहते हैं ये गौन है जो रौ मेटेरियल है गौन की शकल में नकली बहुत मिलता है असली लेना आपकी जिम्मेदारी ये अगर सौ ग्राम भी मिल गया आपको तो पंद्रा सोला रुपे रोस का इलाज है एक ग्राम खाना है एक दिन में वो भी दो किस्तों में अदा ग फाइदा थोड़ा थोड़ा सा 5-6 दिन में होने लगता है और एक महिना होते होते बीच-30% या इससे ज्यादा या इससे कम फाइदा ऐसे होता है युराणी में जरा सा रोग रोजाना निकलता है एक साथ ये फाइदा निकलता और ये सौ ग्राम भी अगर अगर अश्ली मि गया तो फाइदा होना मुम्किन है जी जैपूर से हैं मोनी स्वागत है आपका जी मैं नमस्ते आंकल जिसे भी मेरा नमस्ते बोल रही जी नमस्कार जैहिन आदाब जी मैं सुन रहा हूं बच्चा मुझे प्रॉब्रम है मेरे हाथ पर में जलन होते हैं मुझे खेल होता है और खाना खाते हैं थोड़ा ज्यादा खाल लेते हैं तो ऐसल अच्छा उल्टी होने वाले थोड़ा इस्ता खाना नहीं खा पाते हैं आपकी एज कितनी है जी ट्व हाइदा भी बड़ा तेजी से होता है और वो यह है कि मैथी सो ग्राम खरी दें और धनिया दो सो ग्राम और इन दोनों का बहुत बारीक पाउडर बना लें अब आपको खाना कैसे है एक आता है नमक जैतून यह भी सो ग्राम लेने अलग रखें यह नमक ऐसा नमक है जो नम कीन नहीं होता और देखने में नमक जैसा ही लगता है यह सो ग्राम खरीद लें अब आदा चमच यह जो पौडर मैंने बनवाया मैथी और धनिया का सो ग्राम मैथी और दो सो ग्राम धनिया इसका पौडर आदा चमच लें और एक चुटकी में जितना नमक जैतून आता है और सुबह नाश्टे से आदा एक घंटा पहले खालिया करें और ऐसी तरह शाम को खाने से पहले आदा एक घंटे पहले खालिया करें अगर यह नुश्वा आप लेते हैं तो बहुत जल्द आपको फैदा होना मुंकिन है जी अगले कॉलर है राज कोट से स्वागत है आपका सवागत है और आप अपना सवाल कर लीजी सासुमा की उमर कितनी है तो अधिक कितनी अच्छी वहू है कि सासुमा के लिए फोंगी अपने लिए कोई सवाल ने किया वाला कि दनिया मा कोई ऐसा आद मी नहीं इसको कोई रोग नहीं हुआ सिर्फ और सिर्फ सासुमा के लिए फोंग कर रहे हैं बहुत अच्छा लगता है ऐसे लोगों से बात करते हैं जो अपना नहीं अपने घरवालों का फाइदा चाहते हैं यह बहुत आसान इलाज है आपकी सासुमा का और यह यह जो धनिया होता ना धनिया पीश ले खुबारी और तिन-चार सो गिराम पीश ले और गौन सियाह ले लें सो गिराम खरीद लें बस असली लेना है याद रखें कि यह नकली बहुत मिलता है हर जगा मिलता है हम जब यह बांगते हैं दुकानदारuroch से दे जाकर तो वो हमें क्या दे देता है एक चमकतावा गौन शीशे की तरह चमकतावा वो एलवा होता है कोई भी चमकतावा गौन ना ले ये जो गौन में बता रहा हूँ गौन सिया यानि काला गौन ये चमकता नहीं है और जायके में कड़वा होता है असली देना आपकी जिम्मेदारी और आदा चम्मच धनिया और आदा गिराम आदा गिराम समझे ले काला गौन काला गौन रौ मैटेरियल आता है इसको पाउडर बनाना पड़ेगा अलग से अलग से बना के रखें आदा गिराम काला गौन और एक आदा या एक चम्मच धनिया में मिला कर आप रोजाना दो बार नाश्टे के पस्चाथ और खाने के बाद आप दो बार दीजे पानी से या बगए चरबी के दूर से अगर असली गौन स्याह मिल गया तो यह 15-16 रुपे का एक दिन का होता है एक गिराम जो अदा अदा गिराम आपको खाना है अगर असली किसी को मिल गया तो बेश्टर उनको फाइदा होना मुम्किन है हरियाना से है रेखा स्वागत है आपका हलो रेखा जी आपको मेरी अवाज मिल पा रही है चलिए आपकी कॉल जो है वो डिसकनेक्ट हो गई है तो आप से कहूंगी कि दुबारा से कॉल ट्राइ कर लिजेगा अब यह समय काफी है अगर आपकी कॉल नहीं लग पाती है और आप जल से जल बहतर होना चाहती है तो आप उसके लिए हमारे हल्प लाइन नंबर पे बात कर सकती है और जब आप हल्प लाइन कीमती नुसके जान सकते हैं क्योंकि वो आपको वही नुसके बताते हैं जो हकीम सहाब से पहले पूछे जाते हैं उनसे सलह मश्वरा किया जाता है डिसकशन होता है प्रॉपर उसके बाद आपको नुसके बताये जाते हैं अगर आपकी call लग जाती है तो वो बहुत अच्छी बात है अगर आपकी बहुत देर में जाकी call लगती है तो जिस नुस्के का आप सेवन कर रहेते कितना आपको लाभ मिला है या फिर मन में कोई प्रश्ण आप लोगों के होता है तो आप लाइफ कारिक्रम के माध्यम से आपका नज सुग्या है कलम मुत्या के करण दिखाए नहीं दे रहा है माने सुगर के करण अप्रसंद भी नहीं कर पा रहे है ठीक है यहीं अब्रावी है जो दिखिए वाकई जब तक शूगर कंट्रोल नहीं होगी जब तक ऑप्रेशन मुम्किन नहीं है और इसका इलाज आपका ऑप्रेशन ही सही है अगर वो दवा भी खाते रहे शूगर की जो आप खाते हैं और एक आता है जामुन का गौन बहुत मुश्किल से मिलता है बहुत कम मिलता है जामुन का गौन खरीद लीजे और आदा आदा गिराम दो बार कमसकम खाने से आदा घंटा पहले रहें आप चार-छे दिन खाएंगे ना तो आपकी शूगर अपने लेबिल पर आ जानी चाहिए लगी डॉक्टर की दवा भी खाएं और फिर आप टेस्ट कराकर अपनी आख का ऑप्रेशन भी करा सकते हैं तो देखे संतलाल जी आपके लिए जो बहतर था हकीम साहब ने आ अब भी कॉल कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं next caller है स्वागत है आपका हालो हान जी आपका नाम क्या है कहां से बात कर रहे हैं जी गौरों नाम है मैं जी गौरों जी इन मदर को ब्लक टेसर लो हो जाता है उनकी उम्र कित प्रक्राइब है और के दिक्कत है और कोई दि इंगेक्शन लगता है डिल्जयम कोई है डिल्जयम का वई तब वो कंट्रोल में होता है ठीक है यह यह बी एक बीमारी है कि बीपी कम हो जाता है और पल्स बढ़ जाती है अब इसके लिए आपको देखिए समझ लीजे नस्वा क्या है यह एक आता है हलीम हलीम बूटी कहत है उसे और यह जैसे तिल होते ना ऐसे ऐसे तिल की तरह बीज होते है लेकिन वो लाल होते हैं सुर्क होते लाल यह हलीम बूटी जो इंडिया में यूज होती है वो होती है जब हम वो फालूदा खाते हैं तो उसमें लाल-लाल से बीज नजर आते हों आपको तो वही बूट याद रखें, दो तीन सो ग्राम खरीद लें, सच्टी आती है, और एक चमच, अलीम बूटी, आप एक गिलास दूद में, जिसमें चर्बी नहो, ज्यादा चर्बी नहो या पानी में डाल दीजे, और एक आता है नमक जैतुन, वो एक चुटकी में जितना आए, वो इसमें ड एक काफी आती, काफी, काफी जो हम पीते हैं, वो ही काफी, एक चुटकी में जितनी काफी आया है, वो भी इसमें डाल दीजे, नमक जैतुन नमकीन नहीं होता, और काफी तो आप जानते हैं, हलीम के बारे मैंने आपको वता एक चमच, और एक चुटकी काफी और नमक जैत और एक गंटे इसे ऐसी रहन दीजे एक गंटे बाद ये प्रियंका स्वागत है आपका हान जी बताईए मैं क्या सवाल है आपका हां मैं नमस्कार आप मैं मैं अपने बारे में पूछना चाहती हूं पूछी आपका ये मैं देखती हूं मुझे बहुत अच्छा लगता है जी शुक्रिया जी मैं मेरे ये बाज बहुत दर्द रहता है मैंने इलाज भी कराया एक तरह गुरा कराय कोई फायरा नहीं हो रहा तावा भी ले रही हूं दो चार दिन से ये कंधे में दर्द कबसे है ये एक महिने हो गए मैं आपके उम्रे कितनी है खोटी फाय प्याद ठीक है ठीक है आप देखिए अभी तो बहुत अभी शुरू हुआ है दर्द लेकिन ये दर्द पीछा नहीं शोड़ता है किसी सूरत दर्द की दवाएं भी आदमी कितनी खाएगा दर्द की दवाएं खाना चाहें तो खाते रहें लेकिन एक मरज की दवा खाएं मरज की दवा एक राव मेटरियल मैं अक्सर बताता हूं जिसमें बेच्टर लोगों को फाइदा होता है उसको कहते हैं गौन सियाह काला गौन कहते हैं और असली लेना जरूरी है लोग बड़े बेइमानी पर उतरा है नकली बेचने लगे एक गौन सियाह असली लेना आपकी जिम्मेदारी है और बस आधा ग्राम सुबा आधा ग्राम शाम खाने के बाद खा लिया करिए अगर य स्टेटी